तलवार धनुश और पैदल सैनिक कुरुप शेत्र में खड़े हुए रक्त के प्यासे महा रथी एक तूजे सम्मुख अड़े हुए कई लाक से ना के सम्मुख पांड़ पांच बिचारे थे एक तरफ थे योधा सम एक तरफ समय के मारे थे महा समर की प्रतिक्षा में सारे ताक रहे थे जी लेकिन पार्थ के रथ को दो खुद केशा वहांक रहे थे जी रनभूमी के सभी नजारे देखन में कुछ खास लगे माधव ने अर्जुन को देखा अर्जुन उन्हें उदास लगे कुरुक शेत्र का महा समर एक पल में तभी सजाडाला शंक उठा श्री कृष्ण ने मुख से फूका और बजाडाला हुआ शंक नाद जैसे ही वैसे सब का करजन शुरू हुआ रक्त बिखरना शुरू हुआ फिर सब का मर्दन शुरू हुआ श्रीकृष्ट ने बोला उठो पार्थ और एक आँख को मीच सरा कांडी द्रख पानों को और प्रत्य न्चा को खीच जरा आज दिखा दे रण भूमी में शोधा की तासीर यहाँ इस धर्ती पर कोई नहीं है अर्जुन जैसा वीर यहाँ इस धर्ती पर कोई नहीं है अर्जुन जैसा वीर यहाँ इस धर्ती पर अर्जुन जैसा सुनी पात माधव की फिर अर्जुन का चहरा उतर गया एक धनो ठारी की वित्या मानो चूहा कुतर गया बोले बात सुनो काना जितने सम्मुक हैं ये खड़े हुए इनी सभी से सीख सीख हम सारे भाई हैं बड़े हुए उधर खड़े हैं फीश पिता मा मुझको गोद खिलाते थे गुरु द्रोण ही धनुष बान का सारा क्यान सिखाते थे सभी भाई पर प्यार लुटाया कुंती मात हमारी ने कोड़ी कमी ना छोड़ी कभी थी उस माता गान फारी ने ये चितने गुरुजन खड़े हुए हैं सभी पूजने लायक है माना दुर्यो धन्दु शाषन थोड़े से ना लायक है मैं अब रात शमा करता हूँ बेशक हम ही छोटे हैं जैसे भी हैं आखिर मादव सब्दाओं के बेटे हैं इतने सीभू भाग की खातिर हिंसक नहीं बनूँगा मैं सुन लगा कर अपना कुल्विध्वन सक नहीं बनूँगा मैं खुनजने हाथों का होता राजभूग अधिकार नहीं सको मार के कद्धी मिले तो सिंगा संसीकार नहीं रत पर बैठ गया अरजुनमन अपना क्यों था मोड़ दिया आखों में आसू भर के कांडीव क्यों हाथ से छोड़ दिया मतलब तुम युद्ध नहीं करना चाहते वार्थ मुझे पहले बतलाते मैं समवाद नहीं करता तुम सारे भाईयों की खातर मैं कोई विवाद नहीं करता पाल जाली के तन पर लिप्टी सारी खीच रहे थे वो दोशी वो भी उतने ही है चवड़ा भीच रहे थे जो घर की जब तडब रही कोई तो टूक नहीं बूले पौतर बहु को नगन देख कर गंगा पुतर नहीं खौले कोई जवाब देगा इस बात का और अजुन तुम तुम कायर बन कर हो बैठे वार्थ बड़ी बेशर्मी है संबंद उनी से निभा रहे जो लोग यहां पे धर्मी है धर्म के उपर आज यहां पे भारी संकट खड़ा हुआ और तेरा गांडीव क्यों पार्थ है रत के कोने में पड़ा हुआ धर्म पे संकट के बादल तुम छाने कैसे देते हो कायरता का भाव यह मन में आने कैसे देते हो सारी सुष्टी को भगवन बेहद गुसे में लाल दिखे देव लोक से देव डरे सब को माधव में काल दिखे कान खोल कर सुनो पार्थ मैं ही तृता का राम हुँ कृष्ण मुझे ही कहते हैं सब द्वापर का घंशाम हूँ रूप कभी नर नारी कधर के मैं ही केश बदलता हूँ धर्म बचाने की खातिर मैं अन्गित वेश बदलता हूँ विश्णु जी का दशम रूप मैं परशुरामत वाला हूँ नाकालिया केफन से मैं मरदन करने वाला हूँ बांका सुर और महिशा सुर को मैंने जिन्दा गार दिया नर सिंग बन के धर्म की खातिर हिरने कश्या फार दिया बांका सुर काश्या